नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। mallikarjun kharge और शशि थरुर के बीच जिस तरीके से कांग्रेस अध्यक्ष पद को लेकर लड़ाई शुरू हुई थी, उस लड़ाई में हर किसी को पता था कि mallikarjun kharge की जीत होगी और थरूर को धोखा दिया उनके ही नेताओं ने। जिस तरीके से गांधी परिवार यानी कि सोनिया, राहुल और प्रियंका ने मोहर लगाई थी mallikarjun kharge के चेहरे पर और सबने ये कहा कि खड़गे अध्यक्ष बन तो गए हैं लेकिन उनके फैसले कहीं ना कहीं सोनिया ही लेते नजर आएंगी। और गुजरात चुनाव के स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी करी। अब यहां पर आप गौर करने वाली बात देखिए कि जब कांग्रेस के सभी दिग्गज नेताओं में से थरूर और खड़गे के बीच जंग शुरू हुई तो ये दोनों ही चेहरे बहुत बड़े माने जा रहे हैं। mallikarjun kharge ने स्टार प्रचारकों की लिस्ट में अपने आप को आ, सबसे ऊपर यानी कि पहले नंबर पर रखा और दूसरे पर सोनिया, तीसरे पर राहुल, फिर प्रियंका, फिर गहलोत नजर आए। लेकिन चौंका देने वाली बात यह कि उस लिस्ट में पायलट, कन्हैया, जिग्नेश जैसे बड़े नेताओं का नाम है, लेकिन थरूर का नाम उस लिस्ट से गायब है। तो थरूर क्या चुनाव हारने के बाद कांग्रेस पार्टी से विदाई ले चुके हैं? क्या कांग्रेस पार्टी से उनका मोहभंग हो चुका है? जिस तरीके से वो चुनाव में हारे थे उसके पीछे की वजह भी काफी बताई गई थी कि कांग्रेस के कई सारे नेता नहीं चाहते थे कि शशि थरुर उस अध्यक्ष पद पर आए, क्योंकि अगर वो आ गए तो वो बिल्कुल ही निष्पक्ष पक्ष के बिना यहाँ पर अपना काम करते नजर आएंगे और वो कई लोगों को बातें चुभती नजर आएंगी, कई लोगों की वो कई पदों से विदाई भी करा देते। तो इस तरीके से यहाँ पर बातें रखी गई। लेकिन थरूर का इस लिस्ट में नाम सामने ना आना इस बात की ओर संकेत दे रहा है कि कांग्रेस पार्टी से शशि थरुर का अब छत्तीस का आंकड़ा नजर आ रहा है जब से वो ये कहीं ना कहीं अध्यक्ष चुनाव हारे हैं। अध्यक्ष पद की लड़ाई बहुत बड़ी लड़ाई थी। अब देखा जाए तो खड़गे की तुलना पीएम मोदी के तमाम मंत्रियों से की जाती है, जेपी नड्डा के साथ बराबरी की जाती है, लेकिन अगर इसी लिस्ट में शशि थरुर जीत जाते तो उनका नाम होता। तो इन सब बातों का कहीं ना कहीं लेकर अब सियासत शुरू हो गई है। अटकलों का बाजार गर्म हो गया है कि क्या शशि थरुर कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देंगे, क्योंकि गुलाम नबी आज़ाद, हार्दिक पटेल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सुनील जाखड़ ऐसे बड़े नेता रहे, जब उनको सही समय पर जिम्मेदारी नहीं दी गई तो उन्होंने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देकर कुछ ने बीजेपी का हाथ थामा तो कुछ ने खुद की ही पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया। शशि थरुर की बात करें तो उन्हें भी एक हज़ार वोट तो मिले ही थे। अगर देखा जाए तो ऐसे मामले पर शशि थरुर भी आगे जाकर यहाँ पर अपने लिए कुछ बड़ा ऐलान कर सकते हैं। कहा गया था कि गुजरात से कई छात्र संघ और कई युवा नेता ऐसे थे जो चाहते थे शशि थरुर उनके लिए आए और स्टार प्रचारकों की भूमिका को अदा करें, लेकिन उस लिस्ट में नाम सामने नहीं आया। कांग्रेस पार्टी के सूत्रों ने बताया कि उस लिस्ट में थरूर नहीं चाहते थे कि उनका नाम हो या फिर उनका ही अलग फैसला था, ये सारी जानकारी दी गई। लेकिन खड़गे अध्यक्ष हैं और थरूर को अब दूर रखा जा रहा है, तो ये एक संकेत जा रहा है कि अगर बाई चांस इन फ्यूचर यहां पर अगर खड़गे वो अध्यक्ष पद छोड़ते भी हैं तो शशि थरुर तो नहीं लेकिन कोई और नेता उस पद को संभालता नजर आएगा, ऐसे संकेत मिल रहे हैं। लेकिन अब इस्तीफे को लेकर, अभी विदाई को लेकर पार्टी से तमाम अटकलों का बाजार काफी ज्यादा गरमाया हुआ है। अब देखना दिलचस्प होगा कि शशि थरुर को लेकर सोनिया, राहुल और साथ ही साथ खड़गे का अगला फैसला क्या रहता है। स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी गई है, चैनल के माध्यम से आपको वो रिपोर्ट मिली गई होगी। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।